नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल Higher Education में एक बार फिर आपका स्वागत है और मैं हूं आपका दोस्त राहुल। आज की वीडियो में आपके लिए लेके आया हूं cuet 2023 का Application form फिलिंग का कंप्लीट प्रोसेस। अगर आप इस साल क्लास ट्वेल्थ में हैं या फिर cuet का एग्जाम दे रहे हैं तो इस वीडियो को जरूर देख लेना, ध्यान से समझना। Application form फिल करने से पहले आप लोगों को Application form के गाइड को समझना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, तभी आप अच्छे से इसको Application form को फिल कर पाएंगे। ठीक है, सो मैं आप लोगों के लिए complete step by step process लेके आया हूं, तो बिना टाइम वेस्ट करे जल्दी से स्टार्ट करते हैं हमारा ये वीडियो। सबसे पहले आप लोगों को cuet की वेबसाइट पर जाना है, C U T dot Samarth dot A C dot in website पे। यहाँ पे क्लिक करना है रजिस्ट्रेशन पे। रजिस्ट्रेशन पे आप जाएंगे तो आप पे देखेंगे कि कुछ रिक्वायरमेंट्स है यहाँ पे, जैसे कि आप लोगों की एक फोटोग्राफ लगेगी, क्लियरली लिजिबल होनी चाहिए, 80% विजिबिलिटी के साथ। मास्क आप लोगों को अपने फेस पे नहीं पहनना, व्हाइट बैकग्राउंड होना चाहिए, ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। ठीक है, कलर और ब्लैक और white with 80% face without mask visible in ears against a white background. White background पे ही आप लोगों को अपनी फोटो लेनी है। कुछ नहीं करना है, घर पे अपने व्हाइट जहां पे भी वॉल दिखे आपको उसके ऊपर फोटो क्लिक करनी है और उसको एडिट करके अपलोड कर देना। मैं आपको बता भी दूंगा, मैंने प्रॉपर वीडियो बनाया कि how to upload signature and photograph, वो आपको बहुत यूजफुल लगेगी। इसके बाद आप लोगों का फोटोग्राफ बिटवीन आप लोगों का चाहिए टेन टू टू हंड्रेड के बी का, सिग्नेचर फोर टू थर्टी के बी का, S C S T O B C E W certificate अगर आपने अप्लाई कराया तो उसके लिए भी लगेगा। साथ में है यहाँ पे आपका पी डब्ल्यू बी डी का सर्टिफिकेट अगर आपने उसके लिए अप्लाई करा है तो। Application form के फीस के बारे में समझ लेते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि अप टू थ्री सब्जेक्ट्स के लिए सेवन फिफ्टी रुपीज का जनरल कैंडिडेट के लिए Application form की फीस है, ओबीसी के लिए सेवन हंड्रेड और अप टू सेवन सब्जेक्ट्स के लिए फिफ्टीन हंड्रेड है और अप टू टेन सब्जेक्ट्स के लिए सेवनटीन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज का Application form फी है। आगे की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे आप लोगों को अपना एक ईमेल आईडी चाहिए होगा जिसका बिल्कुल आपको वेरीफाई करवाना पड़ेगा। पासवर्ड आपको अल्फा न्यूमेरिकल रखना है। अल्फा न्यूमेरिकल में होता है पहला कैपिटल, बाकी स्मॉल और एक सिंबल, जैसे कि एट द रेट आप यूज कर सकते हैं, हैशटैग यूज कर सकते हैं। इसके अलावा आपको अपना एक वन टू थ्री में से कोई नंबर अपना यूज करना होगा। चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं, हम इसको कर लेते हैं यहाँ से agree. Click here to proceed पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपसे मांगी जा रही है आपकी बेसिक डिटेल। आप लोगों को क्लास टेंथ के अकॉर्डिंग ही अपनी डिटेल सारी फिल करनी होगी। तो कैंडिडेट नेम में मैं अपना नेम डाल देता हूँ, तो मैं यहाँ पे फादर्स नेम अपना डाल देता हूँ। मैं अभी कुछ भी आप लोगों को करके दिखा रहा हूँ और मदर्स नेम में भी मैं आप कुछ भी नाम डाल के दिखा रहा हूँ। आपको अपनी क्लास टेंथ के अकॉर्डिंग ही डालना है। गार्डियंस नेम में भी आप कोई भी अपने जो है रिलेटिव का नाम डाल सकते हैं। यहाँ पे अपने ब्रदर का भी नाम आप यहाँ पे डाल सकते हैं। डेट ऑफ बर्थ में आप यहाँ पे अपने डेट ऑफ बर्थ डाल देंगे एंड वही डेट ऑफ बर्थ डालनी है। बिल्कुल भी देखो आपको ना इसमें जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी है। अगर आप इसमें जल्दबाजी करोगे आपको बहुत कॉन्सिक्वेंसेस का आगे जाके फेस करना पड़ेगा। तो मैं यही बोलूँगा कि यार अभी इस टाइम पे आप लोगों को अपनी जो है नहीं करनी है, मिस्टेक्स नहीं करनी है। मैं यहाँ पे अपनी डेट ऑफ बर्थ भी डाल देता हूँ। फिर आगे जाते हैं जेंडर। जेंडर में मेल में सेलेक्ट कर लूँगा। नेशनलिटी में इंडियन ओवरसीज सिटीजन जो भी आप हैं आप अप्लाई कर देंगे यहाँ से। आइडेंटिफिकेशन टाइप में आप क्या डालना चाहेंगे, आप पैन कार्ड की डाल सकते हो, स्कूल आईडी कार्ड डाल सकते हो, पासपोर्ट डाल सकते हो, वोटर आईडी कार्ड डाल सकते हो, राशन डाल सकते हो, आप bank passbook with photograph, driving licence डाल सकते हो, other valid government ID proof. आपको गवर्नमेंट आईडी प्रूफ तो अपना रखना ही पड़ेगा क्योंकि एट द एग्जामिनेशन सेंटर आप लोगों से उसकी वेरिफिकेशन भी करी जाएगी। आ, मैं डाल देता हूँ स्कूल आईडी कार्ड डाल देता हूँ, ठीक है।
स्कूल आईडी कार्ड में मैं कोई भी एक नंबर डाल रहा हूँ ताकि आप लोगों को, आपको भी इस तरीके से अपना Application form फिल करना है। एड्रेस में डाल देता हूँ एक्स वाई जी, सब लोकेलिटी एक्स वाई जी में डाल रहा हूँ, लोकेलिटी में अभी एक्स वाई जी डाल रहा हूँ। कंट्री में आप लोगों को डालना है इंडिया, आप जिस भी कंट्री से अप्लाई कर रहे हो वो अप्लाई कर देना। यहाँ से मैं डाल देता हूँ अपना स्टेट। ये तो बेसिक चीज़ें हैं, ठीक है, जो आप लोगों को मिल जाएंगी। पिन कोड में डाल देता हूँ one one zero zero seven four. Email address, mobile number, यहाँ से आपको अपना मोबाइल नंबर डालना होगा। ऑल्टरनेट कॉन्टैक्ट नंबर भी आप यहाँ से डाल सकते हैं। अगेन आप यहाँ से क्लिक करेंगे, फिर नीचे जाएंगे, पासवर्ड यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। पासवर्ड मैं डाल देता हूँ अल्फा न्यूमेरिक, जो मेरे को ईजिली याद भी रहे। अल्फा न्यूमेरिक होता है पहला कैपिटल, बाकी फेवरेट बुक मैं डाल देता हूँ भाई Higher Education. यहाँ पे आपको अपना एक सिक्योरिटी क्वेश्चन भी डालना पड़ेगा ताकि आप कल को अपना पासवर्ड भूल जाओ तो उसको आपको रिकवर करने में आसानी रहेगी। अब मैं डाल दूंगा ऐसे अपना सिक्योरिटी पिन, सबमिट करा, देन मेरा ये हो गया है Application form सेव। अब आप इसको रिव्यू कर लेना, कहीं पे भी कोई मिस्टेक हो आप प्लीज़ उसको उसी टाइम पे रेक्टिफाई कर लेना, क्योंकि यहाँ पे ये भी बोला जाता है कि हाँ भाई मेरा नाम, मेरे फादर का नाम, ईमेल एड्रेस, प्रेजेंट एड्रेस जो भी मैं डाल रहा हूँ वो सारी की सारी मेरी लाइबिलिटी है, मैं तभी इसको आगे प्रोसीड करूँगा। समझ रहे हो आपको, क्योंकि आपने अपना Application form खुद अपने हाथ से भरा है, इस वजह से आप लोगों को अपना इस चीज़ के लिए लाइबिलिटी लेनी पड़ेगी। और एक बार, दो बार, तीन बार ठीक से अच्छे से देख लेना, एक एक स्पेलिंग को मिला के देख लेना, तभी आगे आपको उसको प्रोसीड करना है। सबमिट एंड सेंड ओटीपी पे मैंने क्लिक कर दिया। अब आप लोगों ने जो भी नंबर डाला है उस पर आप लोगों का एक ओटीपी आ जाएगा और ये आ गया हमारा ओटीपी। अब मैं इसको वेरीफाई कर दूंगा। अब आपको पता है इतनी सारी चीज़ें वेरीफाई क्यों करवाई जाती हैं, क्योंकि कल को कोई भी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेगा कि आपने क्या भरा था, क्या भरना है। फाइन। अभी आ गया आप लोगों को पर्सनल डिटेल्स। अब यहाँ पे आप लोगों की रजिस्ट्रेशन बेसिक हो चुकी है, अब आप लोगों को अपनी पर्सनल डिटेल्स यहाँ पे फिल करनी होगी। चलिए देखते हैं अपनी पर्सनल डिटेल्स के अंदर। तो यहाँ पे जो चीज़ें मैंने भरी थी वो पहले से कुछ चीज़ें पहले से फिल हो गई हैं। अब यहाँ पे आपके सर्टिफिकेट के लिए यहाँ पे चीज़ें ऐड हो जाएंगी। जैसे कि अगर आप जनरल अनरिजर्व कैटेगरी से तो आपको यह सिलेक्ट कर लेना है। ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर के लिए, एससी एसटी ईडब्ल्यूएस के लिए आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। मैं फिलहाल अभी यहाँ पे जनरल कर रहा हूँ और मेरे पास अगर अभी अपना डॉक्यूमेंट है तो मैं अपनी कैटेगरी के लिए भी अप्लाई कर दूंगा। यहाँ पे मैं नो पे क्लिक कर रहा हूँ, ठीक है। फादर्स क्वालिफिकेशन पर मैं अभी कर रहा हूँ नॉट एप्लीकेबल, या फिर आप जो भी आपके फादर की क्वालिफिकेशन है वो डाल सकते हैं। मैं ग्रेजुएट डाल देता हूँ। ऑक्यूपेशन में बिजनेस डाल रहा हूँ। मदर्स नेम में अपना पहले से ये फिल होकर आया क्योंकि मैंने पहले इसको वेरीफाई कर दिया है। मदर क्वालिफिकेशन में मैं यहाँ पे कर दूंगा नॉट एप्लीकेबल कर दूंगा। मदर्स ऑक्यूपेशन में नॉट एप्लीकेबल कर दूंगा। या फिर अगर आपकी मदर क्वालिफाइड हैं, कुछ भी आपकी ग्रेजुएशन जो इन्फॉर्मेशन है आप यहाँ पे फिल कर देंगे। इसके बाद आ जाते हैं एनुअल फैमिली इनकम में, मैं यहाँ पे डाल दूंगा टू टू थ्री लाख के बीच में एनुअल इनकम डाल रहा हूँ मैं अपनी। अपने आप फादर से इस बात को टैली कर लेना, उसके बाद ही आप इसको आगे प्रोसीड करना। आर यू ट्विन मैं यहाँ पे नो कर दूंगा। डोमिसाइल स्टेट आपका क्या होता है, जिस कंट्री जिस स्टेट से आप पढ़े हो, आपकी मार्कशीट की जो लास्ट एड्रेस है वही आप लोगों का डोमिसाइल स्टेट होता है। एक एग्जाम्पल के तौर पर बोलूँ, अगर मेरा स्कूल जो है दिल्ली के अंदर लोकेटेड था, आपकी मार्कशीट के अंदर स्कूल का एड्रेस दिल्ली का है, पिन कोड दिल्ली का है, तो आप इसको दिल्ली सिलेक्ट कर लेंगे। अगर आप छत्तीसगढ़ से अप्लाई कर रहे हैं तो छत्तीसगढ़ में अगर आपका स्कूल था, आपके जो भी स्कूल में मार्कशीट में जो एड्रेस लिखा हुआ है वही आप लोगों का डोमिसाइल कहला जाता है। Are you diabetic, मैं यहाँ पे नो कर दूंगा। प्लेस ऑफ रेसिडेंस आप क्या करेंगे, अर्बन या रूरल। अगर आप अर्बन रहते हैं, सिटी में रहते हैं तो अर्बन कर देंगे, या फिर आप इसको रूरल कर सकते हैं। इसके बाद आगे क्या करते हैं, मोड ऑफ प्रिपरेशन, कैसे आप प्रिपेयर कर रहे हैं, सेल्फ कर रहे हैं, इंडिविजुअल ट्यूशन ले रहे हैं, ऑनलाइन कोचिंग ले रहे हैं, ट्यूटोरियल क्लासेस इन स्कूल ले रहे हैं, कॉरेस्पॉन्डेंस, आप अपना मेंशन कर देना। मैं अभी यहाँ पे सेल्फ कर रहा हूँ। अगर आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं CUET के एंट्रेंस एग्जाम की तो आप डाउनलोड कर सकते हैं Higher Education की Application. साथ में ऑफलाइन प्रिपरेशन के लिए आप दिल्ली हमारे सेंटर पर आके हमारी क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी मीडियम ऑफ स्टडी देख लेते हैं, आपने किस मीडियम में स्टडी करी है, तो मैं यहाँ पे इंग्लिश को मेंशन कर देता हूँ। ठीक है, आगे की तरफ बढ़ते हैं। अभी यहाँ पे और भी कुछ हमारा फिल करने का है नहीं, यहाँ पे click as same as present address कर दूंगा, दोनों को सेम कर दूंगा। अब आगे की तरफ बात करते हैं तो कैटेगरी कोटा के बारे में पूछ रहे हैं, do you belong to poverty, below poverty line, तो मैं यहाँ पे कर रहा हूँ अभी नो। अगर आप बिलोंग करते तो येस कर देंगे। ठीक है, मैं भी यहाँ पे नो कर रहा हूँ। Are you Kashmiri migrant, क्योंकि कुछ सीट्स जो है कश्मीरी माइग्रेंट्स की कॉलेजेस के अंदर होती है, तो इस वजह से यहाँ पे पूछा जाता है। मैं यहाँ पे भी नो कर रहा हूँ। Claim ward of defence personnel, अगर आप uh, किसी डिफेंस कैटेगरी से हैं तो आप इसमें मेंशन कर देना, मैं भी नो कर रहा हूँ। क्लेम फॉर एनसीसी कोटा अगर आपके पास है तो आप मेंशन कर देना। क्लेम फॉर स्पोर्ट्स कोटा में मैं यहाँ पे भी नो कर रहा हूँ। और बाकी are you ward of university employ, मैं यहाँ पे नो कर रहा हूँ क्योंकि नहीं है। ठीक है, अगर आपके हैं तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। फाइन, ये मेरी डिटेल्स जो है अब रिव्यू होके आ गई है। अब यहाँ पे आ जाएगा, अभी भी आपके पास मौका है, अगर आप चाहते हैं कि अपनी पर्सनल डिटेल्स को एडिट करना तो आप यहाँ से एडिट भी कर सकते हैं। चलिए आगे की तरफ बात करते हैं, प्रोसीड टू नेक्स्ट सेक्शन में जाते हैं। अब यहाँ से हमारे अकेडमिक्स की डिटेल्स मांगी जा रही है। तो यहाँ पे क्या है, रिजल्ट स्टेटस। अभी आप लोगों को क्लास टेंथ का तो पास भी होगा, ठीक है, क्लास टेंथ, टेंथ वाले स्टूडेंट तो ऑलरेडी पास हो चुके होंगे यहाँ पे। तो पासिंग ईयर में अपने यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ 2019 का या फिर 20 का मैंने मेंशन कर दिया। क्वालिफाइंग एग्जाम में अपना टेंथ और इक्विवेलेंट कर दूंगा। प्लेस ऑफ स्कूलिंग में अर्बन कर दूंगा। अगर आप रूरल स्कूल था आपका तो फिर आप रूरल पे कर सकते हैं, मैं भी अर्बन कर रहा हूँ। टाइप ऑफ स्कूल कॉलेज क्या कहते हैं, अगर आप आपका स्कूल जो है प्राइवेट था तो आप प्राइवेट पे मेंशन करेंगे, गवर्नमेंट था तो स्कूल अपना गवर्नमेंट पे करेंगे। अगर आपको कंफ्यूजन है तो आप अपने स्कूल से इस बारे में कंफर्मेशन भी ले सकते हैं कि आपका स्कूल किस कैटेगरी में आता है। तो मैं यहाँ पे करूँ, करूँगा अपना गवर्नमेंट स्कूल कर देता हूँ। क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन कंट्री कर दूंगा इंडिया। इसके बाद है क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन स्टेट, आप अपने स्टेट का नाम डाल देंगे, जो भी आपकी मार्कशीट पे नाम है वो नाम आपको यहाँ पे मेंशन करना पड़ेगा कि आपने किस स्टेट से क्वालिफाई करा। मैं यहाँ पे भी दिल्ली मेंशन कर रहा हूँ। क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन डिस्ट्रिक्ट भी आप लोगों का साउथ दिल्ली, न्यू दिल्ली, इस तरीके से अपना जो सब कैटेगरी होता है स्टेट का वही आपसे पूछा जाएगा। मैं यहाँ पे न्यू दिल्ली कर रहा हूँ। बोर्ड आप लोगों का आप डाल देंगे यहाँ पे, मैं अपना सीबीएसई मेंशन कर रहा हूँ, central board of secondary education. आप जिस भी बोर्ड से बिलोंग करते हैं आप अपने बोर्ड की पर्टिकुलर इन्फॉर्मेशन यहाँ से डाल सकते हैं। ठीक है, तो ये सारे बोर्ड आप लोगों को मिलेंगे। अगर आपका बोर्ड का नाम इसमें मेंशन नहीं है तो आप अदर्स पे क्लिक कर देना। अभी मैं फिलहाल इसमें अपना सीबीएसई मेंशन कर रहा हूँ, तो यहाँ पे मिलेगा central board of secondary education. ठीक है, बहुत सारे स्टूडेंट सीबीएसई वन पे भी क्लिक कर देते हैं गलती से, तो इस पर ध्यान रखना, आपको इस पर क्लिक नहीं करना है। सीबीएसई इंटरनेशनल के लिए है। मैं यहाँ पे secondary board of senior central board of secondary education पे क्लिक कर रहा हूँ। एड्रेस में मैं अभी यहाँ पे एक्स वाई जी डाल रहा हूँ।
इसके बाद है पिन कोड में मैं डाल दूंगा one one zero zero seven four. Roll number मेरे को अभी पता नहीं है तो मैं अभी आप लोगों को दिखाने के लिए इसमें डाल रहा हूँ, आप अपनी मार्कशीट में देख के एज इट इज डाल देना। रिजल्ट मोड परसेंटेज में मैं डाल देता हूँ, अगर आपके पास ग्रेड है तो आप ग्रेड डाल देना, ठीक है। मैं यहाँ पे परसेंटेज पे क्लिक कर देता हूँ। मैक्सिमम मार्क्स मैं यहाँ पे कर दूंगा 500, 5 सब्जेक्ट्स का डाल रहा हूँ और 350 मार्क्स कर दूंगा, तो ऑटोमेटिकली मेरी 70% यहाँ पे कैलकुलेट होकर आ जाएगी। अगर आपके पास मार्क्स आपके परसेंटेज में नहीं है तो आप इसको क्या करोगे, यहाँ से ग्रेड पे क्लिक कर दोगे, ठीक है। ग्रेड पे क्या करोगे, ग्रेड पॉइंट टेन के अकॉर्डिंग आप देख रहे हो 8.9 जो भी आपकी सीजीपी बनी है वो आप अपनी सीजीपीए डाल दोगे। अब आगे की तरफ बात करते हैं, क्लास ट्वेल्थ की इंफॉर्मेशन डालनी है। अगर आप पास आउट हो तो आप करोगे पास पे क्लिक और आपको पूरी प्रॉपर अपनी डिटेल्स डालनी पड़ेगी। अगर आप क्लिक करोगे अपीयरिंग पे, यानी कि अभी आप करेंटली क्लास ट्वेल्थ में हो तो आपको यहाँ पे अपीयरिंग पे क्लिक करना है। मैं अभी फिलहाल इस पर अपीयरिंग पे क्लिक कर रहा हूँ। क्वालिफाई एग्जाम में मैं यहाँ पे ट्वेल्थ और इक्विवेलेंट कर दूंगा। प्लेस ऑफ स्कूलिंग मैं अर्बन कर देता हूँ। टाइप ऑफ स्कूल कॉलेज क्या है, ये आप लोगों को अर्बन तभी करना है जब आपका स्कूल सिटी में लोकेटेड है, तभी आपको करना है। Type of school college government aided school कर देता हूँ, गवर्नमेंट स्कूल कर देता हूँ मैं। क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन कंट्री इंडिया हो जाएगी मेरी। क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन स्टेट मेरा दिल्ली का है। इसके बाद डिस्ट्रिक्ट मेरा न्यू दिल्ली में डाल दूंगा। बोर्ड नेम मैं again central board of education डाल दूंगा, central board of secondary education. School name मैं एक्स वाई डाल रहा हूँ अभी भी यहाँ पे दोबारा से। Pin code one one zero zero seven four, roll number मैं अभी कुछ भी यहाँ पे डाल रहा हूँ, ठीक है। इस तरीके से मैंने अपनी इन्फॉर्मेशन डाल दी है। ध्यान रखना, मैं बस अभी आपको करके दिखा रहा हूँ एक ट्यूटोरियल पर्पज से, एजुकेशन पर्पज से मैं आप लोगों को Application form फिल कर रहा हूँ। एज इट इज ऐसे मत भरना, आपको जो आपकी सूटेबल इन्फॉर्मेशन है उसके अकॉर्डिंग आपको भरनी है। अगर आप पास पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे रिजल्ट आपसे मांगने लग जाएगा। देखेंगे नीचे यहाँ पे आ गया है परसेंटेज और ग्रेड का ऑप्शन। अभी मैं इसको अपीयरिंग कर रहा हूँ, ठीक है। आपके जैसे ही आप इसको पास पे क्लिक करोगे यहाँ पे बस एज इट इज आपसे परसेंटेज और ग्रेड की इंफॉर्मेशन मांगने लग जाएगा। अगर आपने मार्क्स डाले हैं बेस्ट ऑफ हंड्रेड डाल फाइव हंड्रेड में से डाल रहे हो तो आप अपने टोटल मार्क्स क्लिक कर डालोगे, जैसे मैंने अभी टेंथ का डाला था, और उसके मार्क्स आपने जो ऑब्टेन करे हैं वो आपको डाल देने हैं। अभी मेरे से अगेन रिव्यू के लिए बोल रहा है, अगर आप चाहते हो रिव्यू करना तो रिव्यू कर सकते हो। एजुकेशनल इन्फॉर्मेशन आप लोगों की अपडेट हो जाएगी। मैं अब करता हूँ प्रोसीड टू नेक्स्ट पे क्लिक। अब यहाँ पे आ जाएगा आपकी जो प्रेफरेंस है सिटी की क्या है। भाई इस चीज को बहुत ही सोच समझ के करना, क्योंकि एग्जामिनेशन सेंटर बहुत सारे हैं, इधर उधर आपको डाल दिया जाएगा और आप लोग बाद में फिर हो जाओगे परेशान, ठीक है। तो पहले मैंने डाल दिया दिल्ली, दूसरे पे डाल दिया न्यू दिल्ली, ठीक है। यहाँ पे सिटी प्रेफरेंस में मेरी दूसरी हो जाएगी हरियाणा और मैं यहाँ से डाल दूंगा गुरुग्राम। ये मेरे से टेस्ट सिटी प्रेफरेंस है, मेरे को इन्हीं दो लोकेशन में अपना टेस्ट सिटी सेंटर मिलेगा। जो मेरी प्रेफरेंस वन है उसको पहले प्रेफरेंस देगी एनटीए। इस तरीके से जब आप अपना दिल्ली डाल रहे होगे, मध्य प्रदेश डाल रहे होगे, तो आपको भी यहाँ पे आपके रेलेवेंट सिटीज ही शो करेंगी। तो मैं अब यहाँ पे क्लिक करता हूँ सेव। सेव पे क्लिक करने के बाद अपडेट एग्जामिनेशन सेंटर आ रहा है, अगर आप चाहो तो यहाँ से कर सकते हो, नहीं तो आप नेक्स्ट टू प्रोसीड सेक्शन पे क्लिक कर सकते हो। अब यहाँ से आपसे मांगी जा रही है सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज जो स्टूडेंट पिछले साल मेहनत करके भी बहुत ज्यादा बेवकूफियां कर चुके हैं। अब देखिए यहाँ पे क्या करना है आप लोगों को, जब आप सेलेक्ट करोगे यूनिवर्सिटी का नाम और प्रोग्राम का नाम, पहले अपनी यूनिवर्सिटी पे यहाँ पे क्लिक करना। लिस्ट ऑफ यूनिवर्सिटीज जो है CUET ने अपना एनटीए ने पहले ही मेंशन करा हुआ है। एक एग्जांपल के तौर पर मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी के आपको लेके जाता हूँ, यूनिवर्सिटी आ गई दिल्ली यूनिवर्सिटी की। अगर आपको यहाँ पे किसी भी पर्टिकुलर कोर्स में एडमिशन लेना है तो उसके अकॉर्डिंग ही आप लोगों को यहाँ पे अपने सब्जेक्ट्स का, प्रोग्राम्स का नाम सिलेक्ट करना है। एक एग्जाम्पल के तौर पर बताना हूँ, अगर आपको दिल्ली यूनिवर्सिटी से करना है बीएससी ऑनर्स या फिर आपको करना है BSc honours in computer science आपको करना है। एक एग्जाम्पल के तौर पे मैं समझा रहा हूँ, आप इस तरीके से आप किसी भी यूनिवर्सिटी के लिए कर सकते हैं। मैं यहाँ पे जाता हूँ यूनिवर्सिटीज़ में और यहाँ से आपको दिखा देता हूँ दूसरी यूनिवर्सिटीज़ के लिए। अगर आपको लग रहा है कि मैं ड्यू के बारे में बोल रहा हूँ तो मैं दूसरी यूनिवर्सिटी का भी आपको बता देता हूँ। एक एग्जाम्पल के तौर पर त्रिपुरा यूनिवर्सिटी, ठीक है। यहाँ पे आपने क्या करा, यूनिवर्सिटी का नाम सेलेक्ट करना है। मैं यहाँ पे डालूंगा त्रिपुरा, टी दबाऊंगा अपने कीबोर्ड से तो त्रिपुरा यूनिवर्सिटी मेरी आ जाएगी। यहाँ से मैंने सेलेक्ट करा, प्रोग्राम का नाम मैंने सेलेक्ट कर लिया, ऐड कर दिया। दूसरा मैंने अब ले लेता हूँ यहाँ से Delhi university, Delhi skill entrepreneurship university ले लेता हूँ। दिल्ली की बहुत बढ़िया यूनिवर्सिटी है। बीबीए इन रिटेल मैनेजमेंट पर क्लिक कर दिया। इसके बाद मैंने क्लिक करा दिल्ली यूनिवर्सिटी, डी नहीं मिलेगा इस तरीके से आप क्लिक करोगे university of Delhi, university of Delhi पे आपने क्लिक करा इस तरीके से और यहाँ से आपने अपना एक कोर्स सेलेक्ट कर लिया। फॉर एग्जाम्पल के तौर पे मैं ले लेता हूँ यहाँ से बीए ऑनर्स इन इंग्लिश ले लेता हूँ, ठीक है। मैंने ऐसे इसको ऐड कर दिया। आप सारी यूनिवर्सिटी स्टार्टिंग में मेंशन कर देना, ध्यान रखना आपको उनकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी फुलफिल करना है। सामने एलिजिबिलिटी इस तरीके से आपको खुल जाएगी, ठीक है, जैसे आप अपने कोर्स को सिलेक्ट करोगे। और आपको सारी यूनिवर्सिटीज ऐड करनी है, यहाँ पे कोई भी लिमिट नहीं होती यूनिवर्सिटीज का नाम सिलेक्ट करने के लिए। आप जितनी मर्जी यूनिवर्सिटी, जितने मर्जी प्रोग्राम्स का नाम यहाँ पे अपना ऐड कर सकते हो। अपने पैसे वसूलो भाई, अगर आप पंद्रह सौ रुपये दे रहे हो तो भर भर के यूनिवर्सिटीज के नाम डालो। जरूरी नहीं है कि उनका नाम डालने पे आपको वहाँ पे एडमिशन ही लेना पड़ेगा, वो आपकी पर्सनल चॉइस है। लेकिन आप लोगों को मैक्सिमम डोमेन्स और जनरल टेस्ट का एग्जाम देना ही देना है, ताकि आप लोगों को आगे जाके कहीं पर भी कोई प्रॉब्लम ना आए, आप किसी भी यूनिवर्सिटी में अप्लाई करने के लिए आ, मतलब नॉन एलिजिबल ना हो। अगर आप दिल्ली में हो तो दिल्ली के सारी यूनिवर्सिटीज के नाम डाल दो, आप इसमें डीएसयू का नाम डाल दो, आप इसमें आईपी यूनिवर्सिटी का नाम डाल दो, इसमें आप दिल्ली यूनिवर्सिटी का नाम डाल दो। परेशानी किस चीज़ की है, पैसे तो उतने ही लगने हैं भाई आपके, है ना। तो आपने जैसे अपना ये नाम डाला, अब बोलेगा कि आपने इन यूनिवर्सिटीज का नाम सेलेक्ट कर लिया, आपने इनका प्रोग्राम का नाम सेलेक्ट कर लिया, अब आप इसको करोगे प्रोसीड टू नेक्स्ट सेक्शन पे क्लिक कर दोगे, फाइन। अब यहाँ से आप लोगों को मिल जाएंगी स्लॉट्स अपने सब्जेक्ट्स चूज करने के लिए। अब यहाँ पे स्लॉट वन स्लॉट टू का सिस्टम ही खत्म कर दिया। बहुत ही बढ़िया चीज है कि इस बार आप लोगों का CUET में स्लॉट वन स्लॉट टू ही खत्म कर दिया। अब आप डायरेक्टली अपने टेस्ट पेपर चूज कर सकते हो, चाहो तो आप इसमें दो लैंग्वेज ले सकते हो, बाकी डोमेन सेलेक्ट कर सकते हो। स्लॉट का चक्कर खत्म कर दिया, क्योंकि पिछले साल बहुत ज्यादा परेशानी हुई थी इस चीज को लेके। स्टूडेंट्स को पहले स्लॉट के अंदर जनरल टेस्ट दिया था, अब जनरल टेस्ट की वजह से स्टूडेंट्स को स्लॉट वन सेलेक्ट करना पड़ रहा था, फिर स्लॉट टू भी सिलेक्ट करना पड़ रहा था। अगर अब आप यहाँ पे तीन सब्जेक्ट चूज करते हो, वन टू थ्री स्टार्टिंग के तीन लेते हो, तो आपकी फीस बनेगी साढ़े सात सौ रुपए की। अगर आप लेते हो तीन से ज्यादा सब्जेक्ट तो आपकी फीस बनेगी पंद्रह सौ रुपए की। अगर आप दस के दस सब्जेक्ट दे रहे हो तो आपकी फीस बनेगी आ, पंद्रह सौ रुपये से भी ज़्यादा, सत्रह सौ बीस कुछ इतनी फीस है वो आपकी बनेगी। चलिए मैं अब आप लोगों को बताता हूँ सब्जेक्ट कैसे सेलेक्ट करने हैं। जैसे कि आपने लिया कि इंग्लिश लैंग्वेज, ठीक है, आपने आपकी यूनिवर्सिटी ने बोला, यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली ने आपको इंग्लिश लेना सब्जेक्ट जो है ज़रूरी है बीएससी करने के लिए। उसके बाद आपको अपना पीसीएम का सब्जेक्ट लेना है। आप यहाँ से क्या करोगे, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स अपना सेलेक्ट कर सकते हो। फिजिक्स ले लिया मैंने। दूसरा मीडियम ऑफ पेपर आपसे सेलेक्ट करने को बोल रहा है, फिजिक्स क्या कहते हैं, हिंदी में देना चाहते हो, पंजाबी में देना चाहते हो, उर्दू में देना चाहते हो। मैं यहाँ से इंग्लिश में सेलेक्ट कर लेता हूँ। आगे मैं करूंगा अपना केमिस्ट्री का सिलेक्शन, ठीक है, केमिस्ट्री और केमिस्ट्री के बाद मेरे से क्या बोला जाएगा, यहाँ पे हिंदी इंग्लिश किस मीडियम में दूंगा, मैं इंग्लिश में दूंगा। इसके बाद आ जाएगा मेरा मैथमेटिक्स का सब्जेक्ट। मैथमेटिक्स जो कि मैं अपना पीसीएम के लिए बता रहा हूँ, मैं अभी बीएससी के लिए बता रहा हूँ। जो भी आपके सब्जेक्ट्स है आप उसको अपने तरीके से सिलेक्ट करोगे। ऐसा नहीं है कि मैं बीएससी का ही बता रहा हूँ, हर एक यूनिवर्सिटी में बीएससी का यही पैटर्न है, हर एक अलग यूनिवर्सिटी का अपना अपना पैटर्न हो सकता है। तो go through the pattern first, then उसके बाद अपना फॉर्म भरना है आपको। इसके बाद आ जाएगा आप लोगों का जनरल टेस्ट। जनरल टेस्ट का फॉर्म फिल करने के बाद आप लोगों को यहाँ पे नीचे देना है। ये चार मैंने अपने डोमेन फुलफिल कर दिए। चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं, थोड़ा सा और मैं दिखाता हूँ। अब देखिए इंटीग्रेटेड मास्टर्स डिग्री त्रिपुरा में जनरल टेस्ट मांगा है, मेरा फुलफिल हो चुका है, ठीक है। दूसरा मेरे से पूछा गया है दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर अगर मैं बीएससी ऑनर्स कर रहा हूँ तो इंग्लिश प्लस पीसीएम में डाल सकता हूँ। अगेन कोई स्टूडेंट है बोलता है कि मेरे को आ, और सब्जेक्ट आपको वही सिलेक्ट करने जो अपने क्लास ट्वेल्थ में पढ़े हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि अगर यूनिवर्सिटी ने मैथमेटिक्स की रिक्वायरमेंट रख दी है तो भाई मेरे को मैथमेटिक्स का डोमेन देना पड़ेगा, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। आपको वही सब्जेक्ट सेलेक्ट करने हैं जो आपने क्लास ट्वेल्थ में पढ़े थे। अगर नहीं पढ़े हैं तो आप उसका नाम डालोगे, आपकी यूनिवर्सिटी आपका फॉर्म रिजेक्ट कर देगी। तो ध्यान रखना, आपको वही डोमेन सेलेक्ट करना है जो आपकी यूनिवर्सिटी ने यहाँ पे मेंशन करे होंगे। इसके अलावा अगर आप आगे बढ़ने की कोशिश करोगे आपको बहुत नुकसान हो जाएगा भाई, ठीक है। यहाँ से मैं क्लिक करूंगा आई हेयर बाय पे, सेव पे क्लिक करूंगा। मैंने अपने सब्जेक्ट्स के नाम डाल दिए हैं। सेव पे क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे मेरे से पूछ रहा है भाई बाकी टेस्ट के नाम क्यों नहीं डाले, तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, नॉट एप्लीकेबल, यहाँ पे भी मैं नॉट एप्लीकेबल कर देता हूँ, इधर भी नॉट एप्लीकेबल कर देता हूँ। फिर उसके बाद मेरे को क्लिक करना है सेव पे। जैसे ही मैं सेव पे क्लिक करूंगा ये मेरे से बोलेगा कि आपने इस सब्जेक्ट का सिलेक्शन करा है, अगर आप इसमें अपडेट करना चाहते हैं तो आप यहाँ से अपडेट भी इसको कर सकते हैं। अभी मैं इसको अपडेट नहीं कर रहा हूँ, ये मेरा फुल एंड फाइनल में समझ के चल रहा हूँ। मैं प्रोसीड टू नेक्स्ट सेक्शन पे क्लिक करूंगा। अब आ जाएगा मेरा अपलोड डिटेल्स, क्योंकि मैंने किसी भी रिजर्वेशन के लिए अप्लाई नहीं करा था, तो मेरे से सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे फोटोग्राफ और साथ में कैंडिडेट का सिग्नेचर मांग रहा है। तो मैं यहाँ से क्लिक करूंगा अपने एक फोटोग्राफ। फोटोग्राफ के लिए मेरे को मैंने पहले से ही इसकी एक वीडियो भी बना रखी है कि how to upload photograph and signature, तो प्लीज़ आप उसको जाके गो थ्रू कर लेना। मैंने यहाँ से लिया अपना एक फोटोग्राफ, फोटो मैंने यहाँ से डाला। इसके बाद मैं यहाँ से अपना एक सिग्नेचर डाल दूंगा। सिग्नेचर के लिए मैं अभी यहाँ से ले लेता हूँ, ठीक है, यहाँ से मैंने नाम डाला, सिग्नेचर में मैंने कोई फोटो अपलोड कर दी है। प्रीव्यू करूंगा मैं यहाँ से। प्रीव्यू करने के बाद इसको यहाँ से मेरे पास आ जाएगा कि भाई देख लो ये आपने अपनी सारी डिटेल्स डाली थी फॉर्म्स की, इसके अकॉर्डिंग आपको अपना देख लेना है। अगर आपको कहीं पे भी अभी भी एडिट करने की जरूरत है तो आप यहाँ से इसको एडिट भी कर सकते हैं।
फाइनल जो अमाउंट है मेरा, क्योंकि मैंने तीन से ज़्यादा सब्जेक्ट सेलेक्ट करे थे तो फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ मेरे से मांगा जा रहा है। अब मेरे को यहाँ से क्लिक करना है सभी चीज़ों पे कि हाँ भाई जो भी इन्फॉर्मेशन मैंने डाली है मैं उसको क्रॉस वेरीफाई कर रहा हूँ और मेरी गलती होगी अगर मैं अपनी आ, कोई भी मिस्टेक कर रहा हूँ उसको प्रोसीड करने से पहले तो वो मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी। तो प्रोसीड टू पेमेंट्स पे क्लिक करूँगा। देन अगेन यहाँ से मेरे से अब ईमेल आईडी अपनी कंफर्म करने के लिए बोल रहा है, तो वेरीफाई कैसे करेंगे, कंफर्म ईमेल आईडी। सबसे पहले मैं डालूंगा अपनी दोबारा से ईमेल आईडी, ये डाली मैंने अपनी ईमेल आईडी कंफर्म कर दी है। इसके बाद five six four four eight seven eight, then verify पे मैं यहाँ से क्लिक कर दूंगा। फाइन। अब यहाँ पे मेरे पास एक वेरिफिकेशन कोड आएगा मेरी ईमेल आईडी पे जो मैंने रजिस्टर करी है। अब यहाँ से मैं जाऊँगा, देखिए मेरे पास एक ईमेल आईडी आ गया है। यहाँ से मेरे पास ये जो रजिस्ट्रेशन है मैं इसको उठा के कॉपी करके इधर पेस्ट कर दूंगा। देन मैं यहाँ से four six four four eight seven eight मैंने डाला और यहाँ से मैंने इसको वेरीफाई कर दिया। अब देखिए मेरा यहाँ पे कंटिन्यू Application Form आ गया है। अब यहाँ पे क्या है, नॉट सबमिटेड आ रहा है क्योंकि मैंने फीस पे नहीं करी है। कंटिन्यू Application Form पे क्लिक करूँगा, प्रोसीड टू नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा, नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा, नेक्स्ट, नेक्स्ट, अगेन नेक्स्ट। मैंने सारी चीज़ें कर ली थी। अब मैं से डायरेक्टली मेरे से पेमेंट के लिए बोलेगा यहाँ से, ठीक है। तो मैं क्लिक करूँगा यहाँ से, अपना दोबारा से वेरीफाई कर देता हूँ क्योंकि मेरा एक बार कनेक्शन आउट हो गया था। अब मैं यहाँ से इसको वेरीफाई कर लूँगा। अगेन क्लिक करा, next, next, then proceed to payment पे क्लिक करूँगा। यहाँ से मेरे पास देखिए पेमेंट करने का ऑप्शन आ गया है। State Bank of India, Canara, ICI और पेटीएम से भी आप पेमेंट कर सकते हैं। तो आपके पास जो पेमेंट्स के मोड है वो यही दिए हुए हैं, State Bank of India, Canara Bank, ICI और या फिर सीधा पेटीएम। तो यहाँ से सीधा पेटीएम पे क्लिक, पे नाउ पे क्लिक करेंगे, आपके पास पेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। यहाँ से आप अपने नेट बैंकिंग का भी यूज़ कर सकते हैं। कोई स्टूडेंट है जिसके पास दूसरे बैंक्स का ऑप्शन नहीं है तो यहाँ से आप नेट बैंकिंग का यूज़ कर सकते हो पेमेंट पेटीएम के थ्रू पेमेंट करने के लिए। तो इस तरीके से आप लोगों का Application Form फिल हो जाएगा। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा कि कैसे Application Form फिल करना है। मैंने जो वीडियो बनाया था प्रॉपरली एजुकेशन बेस्ड बनाया था। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके के एजुकेशन कंटेंट के साथ। Bye bye, take care, thank you so much. अगर आप प्रिपेयर करना चाहते हैं CUET के एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन तो डाउनलोड कर लीजिए Higher Education के Application. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू सो मच।